अभी हम लोग क्लास टेन के तत्वों के आवर्ती वर्गीकरण अर्थात पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स के NCERT Solution को करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, क्या डोबेराइनर के त्रिक न्यूलैंड के अष्टक स्तंभ में भी पाए जाते हैं? तुलना करके पता कीजिए। सबसे पहले हम समझते हैं कि डोबेराइनर का त्रिक जो था, तीन डोबेराइनर के त्रिक थे, क्या तीनों त्रिक उसमें पाए जाते हैं? तो पहला है डोबेराइनर का त्रिक लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, दूसरा है कैल्शियम, स्ट्रांशियम और बेरियम, और तीसरा है क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। तो नीचे आपको दिख रहा है जो ये है, ये है न्यूलैंड का अष्टक नियम। न्यूलैंड के अष्टक नियम में अगर हम लिथियम, पोटेशियम और सोडियम को ढूंढें तो ये हमें आसानी से मिल जाएगा। लिथियम, पोटेशियम, सोडियम ये आसानी से मिल गया, अर्थात इसमें है। परंतु इसमें कुछ, इसके बाद कुछ नए नए तत्व खोजे गए थे, इसलिए कैल्शियम, स्ट्रांशियम और बेरियम भी है। यहाँ देख लें, कैल्शियम और स्ट्रांशियम तो है, ठीक है। तो इस प्रकार से ये इसमें पाए जाते हैं। अर्थात इसका आंसर क्या हो जाएगा कि हाँ, त्रिक न्यूलैंड्स के अष्टक के स्तंभ में भी पाए जाते हैं। और वो कौन कौन से त्रिक स्पष्ट रूप से पाए जाते हैं? लिथियम, पोटेशियम और सोडियम। तो इस क्वेश्चन का आंसर ये हो गया। दूसरा है, डोबेराइनर के वर्गीकरण की क्या सीमाएं थी? डोबेराइनर का वर्गीकरण का सीमा यही था कि डोबेराइनर ने त्रिक के रूप में वर्गीकृत किया। त्रिक अर्थात इसे ही हम इंग्लिश में ट्राइड्स भी बोलते हैं। सिर्फ तीन तीन तत्वों को लिया और तीन ही त्रिक दिए। तीन त्रिक का मतलब सिर्फ नौ तत्व ही दिया। और उस समय उस समय लगभग thirty five to thirty six elements की खोज हो चुकी थी। अर्थात उन्होंने सभी तत्वों को वर्गीकृत करने का नहीं सोचा या सभी तत्व इस वर्गीकरण के नियम को फॉलो नहीं किए, जिस कारण से उनके नियम को बाद में नकार दिया गया। अर्थात इसका आंसर हो जाएगा डोबेराइनर के वर्गीकरण में सिर्फ तीन त्रिक दिए, अर्थात उनके वर्गीकरण का नियम सिर्फ नौ तत्व तक ही सीमित था, इसलिए वर्गीकरण की यही सीमाएं हो गई इसकी। आगे है न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत की क्या सीमाएं थी। न्यूलैंड का अष्टक सिद्धांत क्या था? इन्होंने संगीत के सुर के आधार पर सभी तत्वों को सजाया था और पहले तत्व का गुण आठवें तत्व के गुण के समान होता था। इनका सबसे पहला दोष था, सीमा था कि यह नियम सिर्फ कैल्शियम तक लागू होता था, अर्थात हल्के तत्वों में तो लागू होता था, परंतु ज्यों ही बीस से अधिक परमाणु भार वाले तत्व आते थे तो उनका गुण अन्य तत्वों के गुण से भिन्न हो जाता था। दूसरा है ऑक्सीजन था सल्फर के साथ आयरन को रख दिया गया, जबकि आयरन का गुण ऑक्सीजन एवं सल्फर से क्या है, असमान है, क्योंकि आयरन क्या है, ठोस है, और ऑक्सीजन और सल्फर, ऑक्सीजन क्या है, गैस है, सल्फर भी क्या है, गैस। इसी प्रकार से नाइट्रोजन तथा फास्फोरस के साथ मैंगनीज को रख दिया गया और निष्क्रिय गैस के आविष्कार के बाद नवम तत्व प्रथम तत्व के सदृश हो गए, जिससे कि इनका गुण ही, इनका जो सिद्धांत था वही गलत हो गया। अर्थात यही सब न्यूलैंड के अष्टक के सिद्धांत है। अगला है मेंडलीफ के आवर्त सारणी का उपयोग कर निम्नलिखित तत्वों के ऑक्साइड का सूत्र लिखें। जरा मेंडलीफ का आवर्त सारणी देखें, यही मेंडलीफ का आवर्त सारणी है। इसमें ऊपर में सारे के ऑक्साइड सूत्र लिखे ही होते हैं।
तो या तो हम इसके सहायता से लिख दें, या अगर जिस तत्व का ऑक्साइड सूत्र पूछा जा रहा है यदि उसका संयोजकता याद है तो उससे भी लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से पोटेशियम है और ऑक्सीजन है, तो चूँकि पोटेशियम की संयोजकता कितनी होती है, एक होती है, और ऑक्सीजन का कितनी होती है, दो, तो ऐसे करके हम सूत्र को बनाते हैं। तो इसका क्या हो जाएगा, के टू ओ। उसी प्रकार से अगर कार्बन का बनाना है, ठीक है, तो कार्बन का हम बना सकते हैं। कार्बन का कैसे बनाएंगे, तो सॉरी कार्बन डाइऑक्साइड कैसे बनाएंगे, कार्बन ऑक्सीजन, कार्बन का होता है चार, ऑक्सीजन का होता है दो, दो कॉमन आ जाएंगे, दो से एक बार में, दो से दो बार में, ये इसको ले लेता है और ये इसको, अर्थात बन जाएगा सी ओ टू। इस प्रकार से भी लिख देंगे या हम इसको देख के भी लिख सकते हैं। तो ये हमारा आंसर है, इसको एक बार देख लें ठीक से। आगे है अगला क्वेश्चन है, गैलियम के अतिरिक्त कौन कौन से तत्व का पता चला जिसके लिए मेंडलीफ ने आवर्त सारणी में खाली स्थान छोड़ा था। मेंडलीफ एक बहुत ही बड़े ज्ञानी व्यक्ति थे। उन्होंने जब आवर्त सारणी का खोज किया था तो उन्होंने पहले ही भविष्यवाणी कर दी थी कि बाद में तीन प्रकार के तत्व खोजे जा सकते हैं। पहला है एका बोरोन, एका एल्युमिनियम और एका सिलिकॉन। तो गैलियम की तो खोज हो चुकी और बाद में स्कैंडियम और जर्मेनियम की खोज हुई। तो इसका आंसर स्कैंडियम और जर्मेनियम होगा, ध्यान रखना। मेंडलीफ ने आवर्त सारणी तैयार करने के लिए कौन सा मापदंड अपनाया था? मेंडलीफ ने आवर्त सारणी तैयार करने के लिए परमाणु भार को अपनाया था और परमाणु भार के बारे में उन्होंने कहा था, जी उनका आवर्त नियम भी था कि तत्वों के भौतिक तथा रासायनिक गुण के परमाणु भार के आवर्त फलन होते हैं। अगला है, आपके अनुसार उत्कृष्ट गैस को अलग समूह में क्यों रखा गया? तो उत्कृष्ट गैस को अलग समूह में रखने का कारण यह था कि जब मेंडलीफ का आवर्त सारणी का निर्माण हुआ तो उसमें उत्कृष्ट गैस की खोज नहीं हुई थी। और सबसे बड़ी बात यह है कि मेंडलीफ ने अपने आवर्त सारणी में चूँकि इसकी खोज हुई नहीं थी तो इसको स्थान नहीं दिया। और उत्कृष्ट गैस की क्या होती है, क्रियाशीलता नगण्य होती है और सभी की क्रियाशीलता नगण्य होती है, इसलिए इसे अलग ग्रुप में रखा जाता है। इसका आंसर यही हो जाएगा। हम जानते हैं कि उत्कृष्ट गैसों की क्रियाशीलता क्या होती है, नगण्य होती है, अर्थात ये क्या होते हैं, अक्रिय होते हैं। अक्रिय लिखा गया है, यहाँ लिखना है अक्रिय होते हैं। तो जब अक्रिय होंगे, अक्रिय मतलब यह क्रिया ही किसी से नहीं करेगा, जब किसी से क्रिया ही नहीं करेगा तो इसकी क्रियाशीलता सबसे कम होगी और क्रियाशीलता कम होने के कारण इसे सबसे अलग समूह में रखा जाता है। आगे है, आधुनिक आवर्त सारणी द्वारा किस प्रकार से मेंडलीफ के आवर्त सारणी की विविध विसंगतियों को दूर किया गया। तो सबसे पहले हम यह जान लें क्या मेंडलीफ के आवर्त सारणी के दोष क्या थे, तभी हम इस आंसर को पहले जानेंगे। सबसे पहला दोष क्या था कि अधिक परमाणु भार वाले को पहले रख दी, बाद में रखा गया और कम परमाणु भार वाले को पहले रख दिया गया, जैसे आर्गन को पहले रखा गया और पोटेशियम को बाद में। दूसरा क्या था, समस्थानिक को स्थान नहीं मिला था। तीसरा क्या था, हाइड्रोजन को, हाइड्रोजन का स्थान संदेहपूर्ण था। इस प्रकार से बहुत सारी विसंगति थी। तो इस विसंगति को दूर कैसे किया, तो देखते हैं आंसर। पहला है, तत्वों को उनके बढ़ते परमाणु क्रमांक के आधार पर सजाया गया, जिससे हाइड्रोजन को प्रथम आवर्त के प्रथम वर्ग में स्थान मिला। तो पहला हाइड्रोजन का स्थान क्लियर हो गया। दूसरा, अगर हम तत्वों को बढ़ते परमाणु क्रमांक के आधार पर सजाएंगे तो समस्थानिक के लिए इसमें स्थान ढूंढना ही नहीं पड़ेगा, क्योंकि समस्थानिक जो होते हैं उसके परमाणु संख्या समान होते हैं और परमाणु द्रव्यमान क्या होते हैं, भिन्न। तो जब परमाणु संख्या समान होते हैं तो परमाणु संख्या के आधार पर ही सजाया गया था तो उनको भी स्थान मिल गया। दूसरा, तत्वों को सजाने का मूल आधार क्या था, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास था, अर्थात जो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉन की संख्या बढ़ती है उसके तत्व, उन तत्वों के रासायनिक गुण क्या होते हैं, समान होते हैं। अर्थात ये जो इनमें एक दोष था कि सम, ये कुछ ऐसे तत्व थे जिनका एक समान रूप नहीं था, एक समान गुण नहीं था, उनको भी इन्होंने एक साथ रख दिया था, वह भी इससे क्या हो गया, दूर हो गया। तो ये दो ही इसके आंसर में रखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं होगा। आगे बढ़ते हैं। मैग्नीशियम की तरह अभिक्रियाशीलता दिखाने वाले तत्वों के नाम लिखिए। आप चयन का क्या आधार मानते हैं? देखिए अब मैग्नीशियम ऐसे अगर प्रश्न आ जाएंगे तो सबसे पहले जो तत्व कहा जा कहा जा रहा है उस तत्व की हम क्या लिखेंगे सबसे पहले, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो इस तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या है, दो आठ दो। अब देखें सबसे पहले यहाँ देखेंगे कि बाह्यतम कक्षा में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो हैं। तो हम ऐसे तत्व का खोज करेंगे जिसके बाह्यतम कक्षा में दो ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, जैसे कि दो दो और दो दो किसका होगा, तो बेरिलियम का होगा, और फिर एक और कैल्शियम भी है। अर्थात मैग्नीशियम से मिलता जुलता गुण जो होगा वह किसका होगा, बेरिलियम का होगा, कैल्शियम का भी होगा। इस बात का ध्यान रखना है। तो ये ये प्रश्न जो है, इस प्रश्न में अगर ऐसे कोई भी प्रश्न आ जाए तो इसका उत्तर हम ऐसे ही लेंगे, लिखेंगे। जैसे कि सपोज करें, एक मैं अपने तरफ से दे देता हूँ, इसको देखें। जैसे पूछ दिया जाए कि बताइए सोडियम से मिलता जुलता गुण वाले कुछ तत्व को लिखें, तो सबसे पहले सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे टू एट वन, तो लास्ट में वन आया, अर्थात हम ऐसे तत्वों को खोजेंगे जिसके संयोजकता इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, एक। जैसे कि संयोजकता इलेक्ट्रॉन किसमें एक होते हैं, हाइड्रोजन में। जैसे कि संयोजकता इलेक्ट्रॉन किसमें एक होते हैं, लिथियम में। लिथियम में कैसे, दो एक। जैसे कि पोटेशियम में, पोटेशियम में दो आठ आठ एक। इस प्रकार से सोडियम से मिलता जुलता गुण किसका हो गया, हाइड्रोजन का, ऐसे तो नहीं होता है, लिथियम का और पोटेशियम का। इसी तरह से रूबिडियम और सीजियम का भी इससे मिलता जुलता गुण होता है। इसी प्रकार अगर मैग्नीशियम के बारे में पूछा जाता है तो हम मैग्नीशियम के ही वर्ग वाले सभी तत्व को लिखेंगे, लेकिन ध्यान रखना है उसको बनाना कैसे है, तो उसके इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर, क्योंकि आधुनिक आवर्त सारणी का मूल आधार जो है वह क्या है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो जिसके बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉन की संख्या अगर समान हो जाएगी तो उसके गुण क्या होंगे, मिलते होंगे। जैसे कि यहाँ भी देख लें, मैग्नीशियम के ऊपर से लेकर ये सारे एक जैसे होंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, तीन तत्व जिनके बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन उपस्थित हो। हमें तीन तत्व का नाम लिखना है जिसमें बाहरी बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन हो। जैसे कि बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन, जैसे यहाँ ध्यान दें, बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन है तो पहला तत्व यह क्या हो गया, हाइड्रोजन ही हो गया, क्योंकि हाइड्रोजन के हाइड्रोजन का जो हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करेंगे तो ऐसा ही होगा, वन आएगा सिर्फ। दूसरा क्या लेंगे, टू वन, ये भी तो बाहर में, बाहरी कोश में क्या है, एक ही इलेक्ट्रॉन है, तो बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन, टू वन क्या होता है, थ्री, थ्री क्या है, लिथियम है। फिर उसी तरह से सोडियम लेते हैं, टू एट वन, ये क्या हो गया, सोडियम।
तो सोडियम का भी ये हुआ। तो इस प्रकार से हम ये तीन तत्व लिख सकते हैं, हाइड्रोजन, लिथियम और सोडियम। अगर हम आगे देखें तो ये तीनों को याद रखना है कि हाइड्रोजन, लिथियम और सोडियम ऐसे तत्व हैं जिनमें एक ही इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं बाहरी कक्ष में, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या होगा? अगला है दो तत्व जिनके सबसे बाहरी कोश में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। बाहरी कोश में क्या होते हैं? दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो बाहरी कोश में दो इलेक्ट्रॉन देखते हैं कैसे आएगा, इसी को मिटा के लिखते हैं यहीं। तो बाहरी कोश में दो इलेक्ट्रॉन होंगे तो देखें दो नहीं ले सकते। क्यों नहीं ले सकते? क्योंकि दो जो होता है प्रथम कक्षा को भर देता है, इसलिए दो ना लेकर के हम क्या लेंगे, दो दो ले सकते हैं। तो दो दो किसका होता है? अभी जस्ट लिखे हम लोग बेरिलियम का। फिर इसके बाद दो आठ दो ले सकते हैं, ये किसका होता है? मैग्नीशियम का। फिर ले सकते हैं दो आठ आठ दो, ये किसका होता है? कैल्शियम का। तो तीन तत्व ये हो गए, ठीक है। इस प्रकार से हम लिख सकते हैं बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, जिसके बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए? दो। तो इसको इस प्रकार से बनाएंगे। तो फिर से हम आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है? तीन तत्व जिनके बाहरी कोश पूर्ण हो। बाहरी कोश पूर्ण किसके किसके होते हैं? जो अक्रिय गैस हैं, जैसे कि हीलियम, हीलियम के बाहरी कोश पूर्ण है। हम्म, उसके बाद क्या है? नियॉन, उसके बाद क्या है? आर्गन, उसके बाद क्या है? क्रिप्टन, जेनन, ये सभी क्या है? बाहरी कोश, इसके सभी क्या होते हैं? पूर्ण होते हैं। तो एक और होते हैं रेडन, उसको भी हम लिख सकते हैं। तो इस प्रकार से छः का नाम लिख दिए हैं और इसमें पूछ क्या रहा है? तीन। तो फिर से एक बार मैं रिवाइज करा दूं, तीन तत्व जिनके बाहरी कोश में एक इलेक्ट्रॉन उपस्थित होते हैं, तीन तत्व हो गए hydrogen, sodium, potassium, rubidium, caesium, अर्थात वर्ग एक के तत्व। दो तत्व जिनके बाहरी कोश में दो इलेक्ट्रॉन हैं, तो दो, दो ही पूछ रहा था, तीन लिखा हुआ, बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, स्ट्रांशियम। तीन तत्वों के बाहरी तीन तत्व जिनके बाहरी कोश पूर्ण हो, बाहरी कोश पूर्ण किसके होते हैं? अक्रिय के होते हैं, जैसे helium, neon, argon, krypton, xenon, जितने कह रहे हैं वो लिख देना। आगे देखते हैं, अगला है लिथियम, सोडियम, अगला क्वेश्चन है लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, ये सभी धातुएं जल से अभिक्रिया कर हाइड्रोजन गैस मुक्त करते हैं। क्या इन तत्वों के परमाणुओं में कोई समानता है? तो हाँ समानता है। जरा सा देखिए लिथियम को, लिथियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है? लिथियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है टू वन। फिर उसी प्रकार से आते हैं सोडियम में, सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा टू एट वन। और उसी तरह पोटेशियम का क्या होगा? इसका होगा टू एट एट वन। अब हम यहाँ देख रहे हैं क्या इन तत्वों के परमाणुओं में कोई समानता है? तो हाँ समानता है। याद रखना है हर वह तत्व आपस में भौतिक तथा रासायनिक गुणों में समान होंगे यदि उनके बाह्यतम कक्षा में परमाणुओं की संख्या क्या होगी? समान होगी। तो इसका आंसर यही हो जाएगा। लिथियम का भी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख देना है, पोटेशियम का भी लिख देना है, सोडियम का भी लिख देना है और लिखना है चूंकि इनके बाह्यतम कक्षा में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या है? समान है, अर्थात हम कह सकते हैं कि इन तत्वों के परमाणुओं में क्या है? समानता है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन है, हीलियम एक अक्रिय गैस है जबकि नियॉन की अभिक्रियाशीलता अत्यंत कम है, इनके परमाणुओं में कोई समानता है? तो इनके परमाणुओं में भी समानता है। कैसे समानता है? तो इनके परमाणुओं में समानता इसलिए है क्योंकि ये दोनों क्या है, अक्रिय गैस। क्या है? अक्रिय गैस। जैसे कि हीलियम है तो हीलियम का हम अगर लिखें तो ये दो हो जाएगा। उसी प्रकार से नियॉन लिखेंगे तो नियॉन का क्या हो जाएगा, टू एंड एट। अब इसमें क्या लिखेंगे, तो लिखेंगे कि इसकी अक्रियाशीलता अत्यंत कम है और इनके परमाणुओं में समानता है। क्यों है? क्योंकि इसके भी बाह्यतम कक्षा भरे हुए हैं और इसके भी बाह्यतम कक्षा क्या है, पूर्ण है। लिखेंगे चूंकि हीलियम और नियॉन के बाह्यतम कक्षा पूर्ण है, अर्थात इन तत्वों में, इन तत्वों के परमाणुओं में समानता है और ये अक्रिय गैस। ठीक है, आंसर यही हो जाएगा। अगला है, आधुनिक आवर्त सारणी में पहले दस तत्वों में कौन धातु है कौन अधातु है। इसके लिए क्या करना है, याद नहीं करना है कि कौन धातु है कौन अधातु है। इसके लिए क्या करना है ये देखिए, जैसे कि हम हाइड्रोजन का लिखेंगे, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास एक होता है। हीलियम का लिखेंगे तो हीलियम का दो, तो हीलियम का दो भर गया। उसके बाद आता है लिथियम, लिथियम का होता है टू वन। उसके बाद आता है लिथियम के बाद आता है बेरिलियम, बेरिलियम का होता है टू टू। बेरिलियम के बाद पाँच नंबर में आता है बोरॉन। उसके बाद आता है छः में आता है कार्बन, दो और चार, चार। उसके बाद आता है नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का क्या होता है दो और पाँच। नाइट्रोजन के बाद आता है ऑक्सीजन, दो और छः। ऑक्सीजन के बाद आता है फ्लोरीन, फ्लोरीन का होता है कितना, दो और दो और सात। और उसके बाद लास्ट में क्या आता है नियॉन, नियॉन का क्या होता है दो और आठ। अब समझते हैं इसमें धातु कौन है और कौन अधातु है। इसको समझने के लिए क्या समझना पड़ेगा वो समझते हैं। सबसे पहले ये याद रखना होगा कि धातु किसे कहते हैं, अधातु किसे कहते हैं। तो याद रखिएगा कि जिन तत्वों के बाह्यतम कक्षा में एक, दो और तीन, एक, दो और तीन बचे वह धातु कहलाता है। इसका एक्सेप्शन है हाइड्रोजन, याद रखना है। हाइड्रोजन के बाह्यतम कक्षा में एक बचा है परंतु यह धातु नहीं है। तो जिस भी तत्व के बाह्यतम कक्षा में एक बचा है वह धातु है। तो हम जिसमें अभी रेड लाइन चलाएंगे वह धातु होगी। जैसे देखें लिथियम में अंतिम में एक बचा है, यह धातु है। बेरिलियम में दो बचा है, धातु है। बोरॉन में दो बचा है, तीन बचा है, धातु है। और उसके बाद किसी में भी एक दो तीन बचा है, नहीं बचा है, अर्थात एक से दस तक में मात्र तीन धातु है। और वह कौन कौन है, तो लिथियम, बेरिलियम और बोरोन, याद रखना है। इसी प्रकार से इसको निकालना है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की सहायता से, ठीक है। सभी दसों को लिखना है, इसी तरह से निकाल के लिख देना है कि हम जानते हैं कि धातु के बाह्यतम सेल में एक, दो अथवा तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, अर्थात लिथियम, बेरिलियम तथा बोरोन क्या है, धातुएं हैं। अगला है आवर्त सारणी में इनके स्थान के आधार पर इनमें से किसी तत्व, किस तत्व के सबसे अधिक धात्विक अभिलक्षण होते हैं। सबसे पहले हम अभिलक्षण को याद करें तो याद रखना है, इधर जब हम बढ़ते हैं अर्थात बाएं से दाएं तरफ चलते हैं तो धात्विक गुण घटता है, याद रखना है। तो जरा हम देखें आधुनिक आवर्त सारणी को, तो आधुनिक आवर्त सारणी कहाँ है, आधुनिक आवर्त सारणी को देखें एक बार। आधुनिक आवर्त सारणी में ये हमें दिख रहा है और यही चार तत्व वहाँ भी है। आ, जरा सा देख लें, गैलियम, जर्मेनियम, आर्सेनिक, सेलेनियम और बेरिलियम, ठीक है। तो सबसे पहले इसको एक बार ये चेक कर लें कि ये बाएं से दाएं की ओर जा रहा है, है ना। तो जब ये ऐसे जाएगा, तो जब ये ऐसे जाएगा तो इस तरफ क्या होंगे, घटेंगे, इसकी धात्विक शक्ति क्या होगा, घटेगा। तो जब इसकी धात्विक शक्ति घटेगा तो धात्विक अभिलक्षण जब घट जाएंगे तो यहाँ पर सबसे कम धात्विक अभिलक्षण में सबसे कम किसका हो जाएगा, सेलेनियम का, ठीक है, याद रखना है। और सबसे अधिक किसका हो जाएगा, तो जो सबसे पहले है गैलियम है, लेकिन गैलियम से भी ऊपर क्या है, बेरिलियम है, अर्थात सबसे अच्छा धातु इसमें क्या हो जाएगा, बेरिलियम। तो यहाँ लिख देना है बेरिलियम सबसे अच्छा धातु है, ठीक है। इस प्रकार से आ, सारे क्वेश्चन को और बना लेने हैं, ठीक।